सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार और आप देख रहे हैं मेरे साथ Om proptech private limited का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल पर और मैं सोनिया चौधरी। तो साथियों, लगातार अभी खबर न्यू स्कीम रेजिडेंशियल पर ही आ रही है, जो भी अपडेट हैं और लोग भी कहीं ना कहीं बहुत बढ़ चढ़ कर यहाँ पर हिस्सा ले रहे हैं और अप्लाई कर रहे हैं, क्योंकि दो से तीन दिन में ही जो एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई की हैं, जो लोगों ने पंजीकरण कराया है और आज अभी तक की बात कर लें तो लगभग तेरह हज़ार संख्या पहुँच गई है जिन लोगों ने पंजीकरण कराया है। वहीं लगातार लोगों के कमेंट्स में बहुत नए नए क्वेश्चंस हैं और बहुत सही भी क्वेश्चंस हैं, क्योंकि जो जानकारी लोगों तक नहीं पहुँच पा रही है वो लोग अथॉरिटी में एक बार जाकर पूछ लेते हैं तो उससे नए नए अपडेट आप लोगों को मिलते रहते हैं। तो पहले मैं आपको बता दूं, अभी एक सर का कमेंट था नीचे कि वो रीसेल में उन्होंने प्लॉट लिया था और अथॉरिटी में उन्होंने पूछा कि मैं दोबारा अप्लाई कर सकता हूं, तो अथॉरिटी ने कहा कि नहीं, आप अप्लाई नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि जो उनका ट्रांसफ़र ऑफ मेमोरेंडम था, जो T.M डला हुआ है, उसमें ऑलरेडी लिखा हुआ है कि आप आने वाली किसी भी स्कीम में अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो इसीलिए जिन्होंने भी रीसेल में प्लॉट खरीदे हैं, एक बार वो अपने ट्रांसफ़र ऑफ मेमोरेंडम पर एक बार नज़र डाल लें, क्योंकि जो अभी नए ट्रांसफ़र डले हैं उसमें अथॉरिटी ने मेंशन किया है कि आप लोग आने वाली किसी भी स्कीम में अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो सभी लोग, जिन लोगों ने रिसेल में यहाँ पर प्लॉट खरीदा है, वो लोग अपना ट्रांसफ़र एक बार चेक कर लें, देख लें। अगर उसमें ऐसा मेंशन नहीं है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज अगर मेंशन कर रखा है तो आप उस स्कीम में अप्लाई नहीं कर सकते हैं, क्योंकि अथॉरिटी की नज़रों में ट्रांसफ़र जो है प्रॉपर्टी वो आपके नाम पर हो चुकी है, तो ओनर आप उस प्रॉपर्टी के हो चुके हैं। तो ये बहुत महत्वपूर्ण जानकारी है साथियों उन लोगों के लिए, क्योंकि बहुत सारे रीसेल वाले लोग भी स्कीम में अप्लाई कर रहे हैं हर दिन। तो अप्लाई करने से पहले ज़रूर एक बार अपने जो ट्रांसफ़र है प्रॉपर्टी का उसे अच्छी तरह से जांच लें, परख लें और सारी चीज़ों को चेकआउट कर लें। वहीं साथियों बहुत अच्छी खबर है, रिजेक्ट हो जाएगा आवेदन, रखें इन सब बातों का ध्यान। जी हाँ, अगर हम बात करें इससे पहले जो R P S zero six आई थी स्कीम, उसमें बहुत सारी गड़बड़ होने के कारण लगभग पैंतीस हजार लोगों को जो फॉर्म है उन्हें रिजेक्ट कर दिया था। It means कि पैंतीस हजार लोग पहले ही बाहर हो चुके थे ड्रॉ में शामिल होने से पहले। इसलिए बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रखें फॉर्म भरते समय। मैं हर वीडियो में आपको बता रही हूँ, किसी भी तरीके की कोई जल्दबाजी ना करें।
फॉर्म को भरने में, अप्लाई करने में। अकाउंट डिटेल्स अच्छे से भरें, अपना नाम, आपकी जो आईडी है, अपने साइन अच्छे से अपलोड करें, फोटो, सारी चीज़ें क्लियर होनी चाहिए। किसी भी तरीके का कोई कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए। अगर कोई भी कंफ्यूजन है तुरंत फ़ोन उठाइए, कॉल लगाइए, अपना डाउट क्लियर कीजिए। और अगर ज़्यादा कुछ दिक्कत आ रही है फॉर्म फिल करने में तो ऑफिस आइएगा, हम प्रॉपर सारी सही जानकारी के साथ आपका फॉर्म फिल कराएंगे। इसीलिए किसी भी तरीके की कोई गड़बड़ ना करें, ड्रॉ में शामिल होने से पहले ही चीज़ें ना बेकार हो जाएं, इसलिए बहुत समझ के, बहुत सूझबूझ के साथ फॉर्म में अप्लाई करें। वहीं साथियों बात कर लें हम, अभी दो से तीन दिन आठ तारीख को ही लॉन्च हुई स्कीम मार्केट में और बहुत अच्छी साबित होते हुए नज़र आ रही है। लगभग तेरह हजार के करीब लोगों ने यहाँ पर पंजीकरण कराया है, बहुत सारे लोग फीस भी जमा कर चुके हैं। बाकी एक चीज़ ये भी कि अभी आईसीआई बैंक से ये क्लियर नहीं हुआ है कि जो बैंक लोन देगी अभी आईसीआई बैंक अथॉरिटी की इस स्कीम पे, वो 90 परसेंट देगी या 100 परसेंट देगी, अभी ऐसा कुछ क्लियर नहीं है। अभी ये है कि 10 परसेंट तो आपको अभी जमा करना ही करना है, उस पर कोई लोन अवेलेबल है नहीं, और 90 परसेंट पर लोन होगा। अभी तक जो चीज़ें क्लियर हैं वो यही है कि पूरा 100 परसेंट बैंक लोन नहीं दे रहा है, 90 परसेंट जो बैंक है वो अभी लोन देगा। वो भी जब अभी 10 परसेंट आप सबमिट कर ही देंगे, उसके बाद अगर आप ड्रॉ में शामिल होते हैं या आपका प्लॉट निकलता है तो उसके बाद आपको आईसीआई बैंक लोन देगा। बाकी कुछ और भी चेंजेस हो सकते हैं क्योंकि हर दिन कुछ ना कुछ नई चीज़ें निकल कर आ रही हैं, तो जो भी चीज़ें निकल कर आएंगी वो हम आपको अपनी खबर से, अपने यूट्यूब के चैनल के माध्यम से ज़रूर आपको यहाँ पर हम खबर देंगे। बाकी सबसे पहले जो मैंने आपको जानकारी दी है वो बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसीलिए सब लोग अच्छे से अपना T.M एक बार चेक कर लें, उसमें कहीं ऐसा मेंशन तो है नहीं। लोग बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे हैं साथियों। जो यमुना अथॉरिटी के ग्यारह सौ चौरासी प्लॉट निकले हैं, साइज 120 मीटर से लेके और आपका 2000 मीटर तक का साइज दिया है। बाकी बहुत सारे लोगों की क्वेरी है कि अभी उसमें डायमेंशन मेंशन नहीं है, तो जिनका कमेंट था मैंने उनको रिवर्ट भी किया है क्या क्या डायमेंशन होंगी 120 मीटर की, 200 मीटर की और 300 मीटर की। मोस्ट प्रोबेबली सब लोगों को पता ही है। स्कीम में सभी लोग अप्लाई करें, अच्छे से फॉर्म भरें, सारी जानकारी के साथ भरें। हम हर संभव मदद करने को आपके लिए बैठे हैं यहाँ पर। तो किसी भी तरीके का कोई संदेह है, कोई कंफ्यूजन है, कोई डाउट है, उसे तुरंत क्लियर करें। डाउट के साथ फॉर्म ना भरें। <clears throat> इसीलिए कोई भी क्वेश्चन, कोई भी क्वेरी है आप कॉल कर सकते हैं। नंबर हमेशा स्क्रीन पर मेंशन होंगे, बाकी नीचे भी आप डिस्क्रिप्शन में देंगे वहां पर भी नंबर हैं। अगर आपको स्क्रीन पर भी नहीं दिखाई देते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में भी हमारे नंबर मेंशन होते हैं। लोग नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे बहुत ज़्यादा रुचि दिखा रहे हैं, हर तरीके से सुपर डुपर हिट नज़र होती हुई स्कीम आ रही है। कोई भी स्कीम आ जाए, आरपीएस जीरो सेवन तो खैर चल ही रही है, लेकिन इससे पहले भी जो दो तीन स्कीम आई हैं उसमें भी यमुना प्राधिकरण ने एक अलग ही मुकाम हासिल तो देखो कर लिया है। वहीं बहुत अच्छी खबर ये है, जो औद्योगिक हब बनने जा रहा है, इंडस्ट्रियल हब बनने जा रहा है यमुना प्राधिकरण, उसमें भी अब रफ्तार लाई जा रही है, उसमें भी अब तेजी आ रही है। तो अच्छी अच्छी खबर प्राधिकरण से निकलकर आ रही है साथियों। वहीं बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन हैं कि जो 500 मीटर के प्लॉट हैं, 1000 मीटर के प्लॉट हैं और 2000 मीटर के प्लॉट हैं, वो किस सेक्टर में लगेंगे? तो वो सेक्टर 20 में लगेंगे। 500 मीटर के केवल 5 पॉकेट हैं सेक्टर 20 में, क्यू, आर, एस, टी और यू, इन पांचों में ही 500 मीटर के प्लॉट लगेंगे। ये वो प्लॉट हैं जो किसी कारणवश अपनी पेमेंट नहीं जमा कर पाए, किसी के प्लॉट सरेंडर हुए होंगे, तो ये उन्हीं में रिलो-, रिलोकेट किए जाएंगे ये प्लॉट, तो उन्हें जल्दी से जल्दी पोजीशन भी मिलेगा क्योंकि ऑलरेडी ही डेवलप्ड है सेक्टर। ऐसे ही 1000 मीटर के, 1000 मीटर की 3 पॉकेट हैं, सी, डी और ई सेक्टर 20 में। और वहीं 2000 मीटर की बात करें तो 2000 मीटर की केवल एक पॉकेट है, पॉकेट बी सेक्टर 20 में। बाकी 120 मीटर, एक सौ बासठ मीटर, 200 मीटर और 300 मीटर ये जो प्लॉट हैं वो सेक्टर 16 और सेक्टर 17 में होंगे। बाकी बहुत सारे लोगों का ये क्वेश्चन है कि मैम ये बताइए कि हम कौन से वाले प्लॉट में जाएं, 120 मीटर के फॉर्म भरे या एक सौ बासठ मीटर के या 200 मीटर की संख्या ज़्यादा है। आप सब लोग यही सोच के फॉर्म फिल करेंगे कि 200 मीटर के जो नंबर ऑफ प्लॉट्स हैं वो ज़्यादा हैं तो उसमें और ज़्यादा लोग अप्लाई करेंगे, क्योंकि सबका एक होता है माइंडसेट कि इस वाले उसमें फॉर्म फिल कर देते हैं। तो अपने बजट के हिसाब से अगर घर में 2-3 लोग हैं तो अलग-अलग साइज के आप फॉर्म फिल करिए। 120 मीटर कर दीजिए, एक सौ बासठ मीटर कर दीजिए, 200 मीटर कर दीजिए, 300 मीटर कर दीजिए। तो अलग अगर 3-4 फॉर्म एक साथ भर रहे हैं या फैमिली में कोई और भर रहा है तो अलग-अलग साइज में ही अप्लाई करें। ये किसी ना किसी का तो फॉर्म निकलेगा। बाकी सब कुछ देखो किस्मत पर है, यहाँ पर किसी के हाथ की कोई चीज़ें नहीं है कि हम ये कहें कि इसमें फॉर्म फिल कर दीजिए, इसमें आसानी से आपका प्लॉट निकल आएगा। सारी ही चीज़ें निर्धारित हैं आपकी किस्मत पर, आपके भाग्य पर। तो इसलिए बहुत अच्छे से फॉर्म फिल करें, क्योंकि पहले हमने बताया, पहले जो स्कीम थी उसमें लगभग पैंतीस हज़ार लोगों को ड्रॉ से बाहर निकाल दिया था। क्यों? क्योंकि उनकी फॉर्म में बहुत गड़बड़ी थी, बहुत दिक्कत थी, इसीलिए वो ड्रॉ में शामिल नहीं हो पाए थे। इसीलिए हम आप सब लोगों से गुजारिश करेंगे, किसी भी तरीके की कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है, तुरंत फ़ोन करके पूछिए, मैसेज करके पूछ लीजिए। वैसे आ रहे हैं लगातार, बहुत सारे सर के कांटेक्ट हैं, मैम हैं, बहुत सारे लोग जुड़ रहे हैं मैसेजेस के माध्यम से। बाकी एक लिंक है जो हम शेयर भी कर रहे हैं और मैं आपको प्रीवियस ये जो अभी अभी वीडियो बना रही हूँ उसमें लास्ट में भी मैंने वो मेंशन किया है लिंक, तो उस लिंक पर आप जाकर ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। वहीं ईडा की आवासीय स्कीम निकले हुए अभी तीन दिन ही हुए हैं और तीन दिन में ही हम बात कर ले तो लगभग तेरह हजार से ज्यादा लोगों ने स्कीम में पंजीकरण अपना करा लिया है और चार हजार four thousand three hundred ninety two लोगों ने आवेदन फॉर्म खरीद लिया है। एक सितंबर तक स्कीम में आवेदन जारी रहेगा। उम्मीद की जा रही है एक लाख से ज्यादा लोगों के आवेदन स्कीम में आएंगे। ये उम्मीद तो मेरे हिसाब से कम है, एक लाख, एक लाख से भी कहीं और ज्यादा लोग यहाँ पर अप्लाई करेंगे। जिस तरीके से लोगों में खुमार है, जिस तरीके से लोगों को नई स्कीम का चढ़ा हुआ है, परवान चढ़ी हुई है नई स्कीम। हर दिन लोगों का सिर्फ एक ही क्वेश्चन है, अभी की हम बात करें मार्केट में कि न्यू स्कीम में क्या प्रोसेस है, कैसे अप्लाई कर सकते हैं। बाकी कुछ लोग बहुत अनअवेयर भी हैं, तो कृपया करके वीडियोस देखते रहिए आप, ताकि आप चीज़ों से अपडेट रहें, क्या करना है, कैसे करना है, क्या इसका प्रोसेस है। इसलिए लगातार वीडियो से जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि नोटिफिकेशन से आपको आइडिया लग जाए कि ये नई अपडेट यमुना प्राधिकरण से स्कीम से रिलेटेड निकलकर सामने आ रही है। वहीं साथियों हमने बताया ये लिंक है आपको जो ऑनलाइन आपको फॉर्म फिल करना है, किसी भी फ्रॉड, किसी भी फेक वेबसाइट पर जाके फॉर्म फिल नहीं करना है। 590 आपकी जो रजिस्ट्रेशन फीस है, अभी आप प्रॉपर रजिस्टर्ड कर दीजिए। अगर आपको 10% अमाउंट बाद में भी देना पड़े वो कोई इशू नहीं है, लेकिन अप्लाई आप ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है। ज़्यादा लंबा समय भी ना खींचे, आराम से फिल करिएगा, ऐसा नहीं है एक साथ भी मत ज़्यादा जल्दबाजी कीजिए और आराम से अपना फॉर्म फिल कीजिए, अप्लाई ज़रूर कर दीजिएगा। बाकी कोई क्वेश्चन, कोई query, nine eight double zero five double zero seven double zero पहला नंबर है, पिचासी दस आठ सौ एक आठ सौ एक दूसरा नंबर है। ये दोनों ही नंबर आईवीआर हैं, कम से भी कम पाँच से छः एग्जीक्यूटिव आपसे जुड़े होंगे। अगर एक बाई चांस किसी कारणवश बिजी है तो दूसरे पर कॉल फॉरवर्ड हो जाएगी। हर कोई आपकी मदद करने के लिए ही यहाँ पर हम बैठे हैं। आपका क्वेश्चन, आपकी क्वेरी फ़ोन के थ्रू आप सॉल्व करना चाहते हैं फ़ोन के थ्रू कर लीजिएगा। ऑफिस आकर आप चाहते हैं फॉर्म फिल करना वो भी पॉसिबल है। बाकी अगर आपको दूर रहते हैं तो आप वीडियो कॉल से, व्हाट्सएप मैसेजेस से, ऑडियो कॉल से, किसी भी तरीके से आप हमसे जुड़ सकते हैं। बाकी मैं यही कहूँगी ज़्यादा से ज़्यादा लोग यहाँ पर अप्लाई करें। प्रभु से यही प्रार्थना करेगा ओपीपीएल परिवार कि जिन लोगों का सपना है यहाँ अपना घर बनाने का, निवेश करने का, इन्वेस्टमेंट करने का, वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का पूरा हो। ये तो नहीं कह सकते कि सभी लोगों का पूरा हो, क्योंकि जो प्लॉट की संख्या है वो ग्यारह और जो फॉर्म अप्लाई होंगे वो लगभग एक लाख, डेढ़ लाख, दो लाख तक भी पार जा सकते हैं। लेकिन यही प्रार्थना करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को यहाँ पर मौका मिले अपना आशियाना बसाने का। यहीं देती हूँ वीडियो को पूर्ण विराम। जल्द मिलूंगी, कोई भी अपडेट आती है यमुना प्राधिकरण से निकल के तो उस खबर के साथ। अब लेती हूँ विदा और आपका दिल से बहुत बहुत आभार और बहुत बहुत धन्यवाद।